just welcome to Hinduography दोस्तों जैसा कि आइने जानते हैं किसी भी ट्राइंगल में एदि काइनगल है एचा कि एक सामने की साइड होती है इक सामने की साइड होती है reconciliation कि और सी के सामने की साइड होती है सी नार्मली ऐसे आइसे ही यह यह तो यह भी वाई होगी, यह जैड है तो यह भी जैड होगा, तो X, Y, Z की वैलू डायरेक्ट कैसे फाइंट करोगी, यहान रखना X कैसे नीकाल रहने, X के बीच में कौन कौन सा आ, A के सामने साइड कान सी ही, A, X इक पल जाएगा, X माइनिस A है, in the same way y के value क्या हो जाएगी y के बीच में पौर कौन से भी और b के सामने साइड है भी y equal to हो जाएगा s minus b इसी परकार j equal to क्या हो जाएगा j equal to हो जाएगा s minus c तो इसके बीच में कौन है सी s minus c s क्या होता है एर वन फॉर्मूला में जो s होता है a plus b plus c upon तो तो चाहिए आया कैसे वो भी देख लेते है जैसे यह कोई ट्राइंगल है a b c ओके ये x तो ये भी x ये सवाई तो ये भी y ये z तो ये भी जेट तो अच्छा ये equal क्यों होती है किसी भी circle पर अगर बार से इस पर सब्सक्राइब कीची जो है same point से circle पर तो कीची आ सकते है एक बेन दूसे इस पर सब्सक्राइब कि दोनों आपस में उपल होती है अब ये complete है a a के सामने a होता है b के सामने d हो जाएगा इस तरह से और c के सामने side हो जाएगी c यहां से एक्वेशन बन जाएगी b की वेलू किया होगी x प्लस z a की वेलू कितनी होगी y प्लस z त लिख लेते है a एक्वल टू वाइब लेस z b एक्वल स्टू कितना हो जाएगा z प्लस x and c एक्वल स्टू y प्लस x x प्लस y अब इन तीनों को और एड कर जाएगे एक्वेशन फार्स टी सेटेंड इन एधर एड करेंगे इधर होगा a प्लस b प्लस c इधर x ओ x 2 x y y 2 y z प्लस z 2 z तुपी लेड़ें के कामन अंदर बच्चे का x प्लस y प्लस z अब जोनों तरफ अगर दो से डिवाइड कर जाएं या इसको ऐसे लिख सकते हैं a प्लस b प्लस c अपान 2 इप्लस 2 x प्लस y प्लस z इस 2 को इसके निचे ले आएं यह किसका फॉर्मूला होता है s इसको लिख सकते हैं s और यह हो जाएगा x प्लस y प्लस जेड अगर x की वैदू निकालने है तो क्या हो जाएगा s-y प्लस जेड y प्लस जेड की वैदू कितने है a यहां से देख सकते है s- a a y कितने हो जाएगा y निकाले तो z और x लेफ्ट में आजाएगा s- प्लस एक सब्सक्ते हैं तो याद इक्विल हो जाएगा सब्सक्तर एक सब्सक्तर एक डिए इस जा जाता है तो आज की ट्रिक थो आप दे जो भी बताया यह वैलू एक से तो एक्सक्रीव एस माइनसे यद वैलू कितने होती है एस माइनस भी क्याइट की वैलु कितने होगी? एस माइनस सी इंपोर्टेंट आउट कथा है यह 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 BQR एक ट्राइंगल है PQ, QR और आर्प ट्राइंगल है 13, 14, 15 सेंटे इंटर पीडी इंटु आर्फ की वैलु कितनी होगी? एक पीडी इंटु आर्फ इसकी वैलु किया होगी? अगर यह फॉर्मगा नहीं पता है तो इससे बाउट टाइम लग जाएगा तो काई से करेंगे? इसको X मालने तो यह भी X इसको Y मालने तो यह भी Y, इसको गैड मालने तो यह भी Z अब PQ की वैलू है 13 सेंटी मीटर यह कंप्लीट है 13 QR की वैलू कितनी है 14 सेंटी मीटर और यह 15 सेंटी मीटर तो सबसे पहले S निकाल लेते हैं S की वैलू क्या होती है? A प्लस B प्लस C अपान 2 अब तीनों बुजाओं का योगपल 13, 14 और 15 का योगपल कितना होगा? 5, 3, 8, 4, 12, 12, 3, 14, 42 अपान 2 इतना हो जाएगा? 21 हमें X निकालना है X इक्पल टू क्या होगा? 21 माइनस X किसके पीच वना है? P के पीचे हम P के सामे साइट कांस यह 14? 21 माइनस 14 यानिकी How much? 7 I see Z निकालना है Z किसके सामने है? 13 के सामने है Z की वैलू हो जाएगी यह S माइनस 13 S कितना? 21 माइनस 13 यानिकी 8 QD को X माना था RF को कितना माना था? Z Z into X कितना हो जाएगा? यह 8 into 7 यानिकी 56 cm2 Very easy आप दो पॉस्टन है A-B से ट्राइंगल है भुजाएं देगा है 9 cm, 10 cm, 11 cm P E into AF निकालना है P E है AF Y है सबसे पहले क्या करेंगे, इसको X मालने तो ये भी X होगा, इसको Y मालने तो ये भी Y होगा, इसको Z मालने तो ये भी हमें मेन फोकुस किस पर रखना है, B कितना है, Y, AF कितना है एक्स किसके सामने है एक्स के बीच में एंगिल है यह सामने बनाए ना होके एक्स इक्पल तो हो जाएगा एस माइनस नाइन एक्स निकाल लेते हैं पहले एक्स होता है एक्स निकालना है पंदरा माइनस एक्स के बीच में कोण है एक्स आमने गुजा है नौ अंदरा माइनस नौ याने की छे सेंटी मिटर तो यह निकाल लेते हैं यह यह बाइब इसको पंदरा से घटा देंगे किता देगा चार एक्स इंटू बाइब लाइब लेड पूसा जाए झाए बवागी बिचाल छे इंटू पांच इंटू चार एक्स उप्सा जाँ जाए लेड़े थे इनक्व लिकेंग देंड खना है यूविट